आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, मत करो, ऐसे मैं कुछ भी नहीं बोलूँगी, लेकिन पूरा वीडियो तो देख लो। चलिए आज हम ना जॉन बोबो का जो पॉट है उसकी एक स्टोरी पढ़ने जा रहे हैं, बहुत मस्त है और इसको पूरा देखना। जॉन बोबो नाम का एक लड़का प्यूर्टो रिको नाम का जो गांव है वहाँ पे रहता था अपनी फैमिली के साथ। अभी ये जो जॉन, ये जो जियान नाम है ना, ये ये भी अजीब ही है और ये आदमी भी अजीब है। ये लड़का जो आदमी नहीं है, ये लड़का है छोटा सा। अरे ये छोटी छोटी बात पे इतनी सिली सिली चीज़ें कर जाता था ना कि बस। एक दिन क्या हुआ कि ये जॉन बाबा का मम्मी जो है ना, इसने अपने दोस्त लोगों को खाने पे बुलाया था। तो मम्मी क्या बोली, अब इतने सारे दोस्त आएंगे तो चिकन का जो उस चिकन बनाना है उसके लिए बहुत बड़ा पतीला चाहिए। ओके, तो इतने घर में नहीं है क्योंकि राइस के लिए भी अलग चाहिए, चिकन बनाने के लिए भी चाहिए। इतना बड़ा पतीला तो उसके घर में ना था ही नहीं। तो वो आवाज़ लगाती है, जॉन जॉन इधर आओ, जॉन तुम क्या करो, तुम है ना दादाजी के घर में जाओ, दादा दादी माँ वहाँ पे होगी और उनके घर से उन बहुत बड़ा मम्मी पापा को ये दादाजी को बोलो और वो पॉट लेके आओ। तो जॉन बोलता है कि ठीक है ना, मुझे भी पसंद है चिकन स्टा, तो मैं चिकन स्टू खाऊंगा, तो मैं काम करता हूँ, मैं जाता हूँ। अब वो जो ग्रैंड मदर है ना, वो ना हाइटेड वाली प्लेस जो रहती ना, हिल हिल वाली, ऐसी जगह पे रहता था। अब वो गया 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 गया, उसने कबर्ड खोला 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 और वहाँ पे वो बड़ा वाला पॉट उसे मिला। अब इतना बड़ा पॉट उसने देखा और वो ज़ोर से अपने कंधे पे उठा लिया। ऐसे बाहुबली नहीं क्या वो उठाया था वैसे। ग्रैंड मदर ना उसे देखने लगी। ग्रैंड मदर को उसने थैंक यू बोला और बाय किया और चला। रास्ते से चलते चलते अब तुम सोचो, अरे बाप रे इतना बड़ा पॉट और पहली बार आज दिन है सनी सनी, ये सन पता नहीं इतना गर्म क्यों हो रहा था, इतना पसीना पसीना, ऊपर से ये इतना बड़ा पॉट उसके कंधे पे, उसने अब उसको रख दिया नीचे। जब उसने रख दिया तो उसने देखा कि इस पॉट को तो एक नहीं, दो नहीं, तीन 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 पैर है। अरे गधे पॉट, मुझे दो ही पॉट पैर है, फिर भी मैं चल रहा हूँ और तुझे तीन तीन पैर होते हुए मैं तुझे उठा के लेके जा रहा हूँ। है हैं कितना आलसी पॉट है तू। अरे पतीले, अरे मटके, तुझे तो चलना ही पड़ेगा। चले काम करते हैं, मुझे पता है थी ये वाली चीज़ तेरे से नहीं होगी, तू बड़ा लेज़ी है ना, तो हम एक काम करते रेस लगा लेते, तू की पहले मैं, तुझे तो तीन पैर है, मुझे तो दो ही पैर है, मुझे पता है तू ही जीतेगा, लेकिन फिर भी लगा लेते हैं, चलो देखते हैं कौन जीतता है करके। हाँ बहुत इजी है यार। हम्म? ऐसे भाग के जाने का, जो पहले जाएगा वो विनर, समझ में आया?
अब पतीला तो कुछ बोलने वाला नहीं था, लेकिन फिर भी ये खुद ही समझ गया कि वो हाँ बोल रहा है करके। हम्म चलो फिर रेस लगाते हैं। और ऐसे बोलने के बाद पतीला तो वहीं पे था, लेकिन ये जो लड़का है, ये जो अपने घर की तरफ़ तेज़ी तेज़ी से दौड़ गया। दौड़ रहा था, पागल ने पीछे भी नहीं देखा, घर पे आ गया। और पापा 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 कितना सारा पसीना, टपक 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 टपक। मम्मी ने उसकी तरफ़ देखा, आई शपथ, इतना पसीना कैसे आया रे बेटा तुझे जॉन, और मैंने तुझे बोला था ना। अब मम्मी लोग कैसे रहती गुस्सेली, मम्मी लगे तुरंत उसकी तरफ़ दौड़ के गई, बेटे का इतना बड़ा पसीना है वो नहीं पूछ रही है, मैंने तुमको बोला था पतीला लाने के लिए, किधर है बोल। जॉन बेचारा मम्मी की तरफ़ देख के बोला, मम्मी, अरे मम्मी उसको तीन तीन पैर है, सांड कहीं का इतना मोटा पतीला, मैं दो ही पैरों वाला, अरे मैं उसको उठा उठा के लेके आ रहा था, उसने मेरे साथ रेस लगाई, मैं पहले आ गया, वो पागल पता नहीं किधर रह गया। जॉन का मम्मा उसकी तरफ़ देख के, हे भगवान, दुनिया में पागल लोग भेजने थे तो मेरे ही घर में मेरे बेटे के रूप में मेरे नसीब फोड़ दिया तुमने। और तभी वो बोली, अरे मैंने तुमको बोला था ना पतीला कभी बड़बड़ करता है, और वो क्या तुमके तुम्हारे साथ, एक एक काम करो, तुम्हें चिकन स्ट्यू पता पसंद है ना, वो तभी मिलेगी जब तुम पतीलों को उठा के इधर लाओगे। बेचारा क्या करेगा, मम्मी लोगों को ना इम्पॉसिबल है पापा सब कुछ बताना। वो ऐसे बोल के भाग गया। अब आया, अरे भाई ये पतीला ऐसे के ऐसे बैठा था, उसको इतना गुस्सा आया ना, तीन पैर होते हुए भी कुत्ता कमीना ये पॉट अपने आप ही नहीं चल रहा है, मुझे उठाने के लिए बोल रहा है। और ये घर में मेरी माँ पागल औरत बिल्कुल सुनती नहीं है मेरा। एक काम करता हूँ, मुझे चिकन स्ट्यू तो खाना है, ऐसे लात मारता हूँ ना तुझे तो सीधा मेरे घर में जाके रुक जाएगा। और ऐसे बोलते समय बेचारा पॉट तो कुछ बोल नहीं रहा था, और जीवन को इतना गुस्सा आ रहा था ना, वो मन ही सोच रहा था कि एक लात मारूं ना इसको, समझ में आ जाएगा, इसकी अक्ल ठीक हो जाएगी। और ये धड़ा डुस उसने जो लात मार दी वो पतीलों को, पतीला ता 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 करते करते इधर से उधर, उधर से उधर, लुढ़क लुढ़क के लुढ़क लुढ़क के सीधा जॉन के घर में पहुंच गया। आ, मैंने बोला था ना, इतना लेजी कहीं का, एक लात मारी ना सीधा अकल बिल्कुल उसकी सीधी हो गई। देखो अब कैसे भाग रहा है।
अभी भी जॉन को समझ में नहीं आ रहा था कि वो पतीला है। मम्मी ने घर में खाना बनाया, मस्त से जियान ने जितनी चिकन खा सकता था उतना चिकन का स्ट्यू होता है ना, सूप होता है ना, आय हाय मस्त डिलीशियस बनाया था मम्मी ने, आय हाय मस्त खाया, चिकन के पीसेस भी खाए। हम्म सुबह मॉर्निंग ने उसे, मम्मी ने उसे घिस घिस के बोला, ए जॉन, जैसे ये पतीला लेके आया ना, अब वैसे उस ग्रैंड मदर के घर में उसको वापस पहुंचा के भी देना है। जॉन ने बोला, ऐसे ये तीन पैरों वाले मोटे सांड पतीलों को अब मुझे उठा के फिर से दादी माँ के घर में पहुंचाना है। हम्म इसने मुझे इतनी बड़ी चिकन का सूप दिया है, ठीक है, फिर भी यार मेरे को दो ही पैर है और इस मोटे से गेंडे से पॉट को तीन है, ठीक है, लेकिन एक काम करता हूँ यार, चलो जाने दो, अब मैं इसे उठा ही लेता हूँ, मैं बहुत काइंड है ना। और इस इसने मुझे खाने के लिए इतना बड़ा मस्त सा सूप भी दिया था। पूरा रात भर इसके अंदर मम्मी काम कर रही थी, पूरा रात भर ये पतीले ने काम किया। ऐसे बोलने के बाद उसने अपने सर के ऊपर उसको उठा लिया, कंधे के ऊपर उठा लिया और वो फिर से चलने लगा। अब जाते समय आप सोच सकते हैं, जब हिली एरिया था तो उतरते समय फटाफट फटाफट वो बर्तन नीचे आ गया था। हम्म ठीक है भाई, मस्त से घर पे लेके पहुंच गया वो, दादी को दे दिया। आप भी काम कीजिए ना, वीडियो पूरा देख लिया है तो भाई धन्यवाद। लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब भी करना।